नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है Maxgalin 75 mg capsule. Maxgalin 75 mg capsule जो कि नशों से संबंधित दर्द में इस्तेमाल किया जाता है। आज मैं इस वीडियो में इसके बारे में पूरी जानकारी आपको हिंदी में बहुत आसान शब्दों में देने वाला हूँ, तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, तो इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों Maxgalin 75 mg capsule जिसके अंदर पाया जाता है प्रीगाबालिन 75 mg। प्रीगाबालिन एक प्रकार का एंटी कन्वल्सेंट या आपेक्षरोधी मेडिसिन है। जब किसी पेशेंट को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं तो दौरे में जो झटके आते हैं मिर्गी में, तो उसको कम करने के लिए या उसको सही करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं। साथ साथ अन्य किसी भी प्रकार के नशों का दर्द बॉडी में किसी भी स्थान पर हो तो उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल न्यूरोपैथिक पेन में करते हैं या नसों से संबंधित दर्द में करते हैं। साथ साथ इपिलेप्सी या फिर मिर्गी के दौरे को कम करने के लिए आ, उसमें जो सीजर होता है उसको कम करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। साथ साथ फाइब्रोमाइल्जिया में इसका इस्तेमाल करते हैं, मस्कुलोस्केलेटल पेन में इसका इस्तेमाल करते हैं, न्यूरल्जिया या बातशूल में इसका इस्तेमाल करते हैं जिसमें पेशेंट का जो नस है वो दब जाता है या डैमेज हो जाता है, जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है। साथ साथ जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनके नस दब जाते हैं, कई बार डैमेज हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दर्द होता है। साथ साथ उनके अगर पेनिस में भी किसी भी प्रकार की नसों से संबंधित दर्द है तो उसमें भी फ़ायदा पहुंचाता है। और अगर उनको नपुंसकता भी आ जाती है तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल करने से जो नसों की एक्टिविटी है वो बढ़ जाती है। साथ साथ अन्य स्पाइनल कॉर्ड इंजरी में इसका इस्तेमाल होता है या फिर जो मसल है और टिश्यूज़ है जो डैमेज हो जाती है उसकी वजह से जो दर्द उत्पन्न होता है उसमें भी फ़ायदा करता है ये। ये जो मेडिसिन है ये एक प्रकार का एंटी कन्वल्सेंट मेडिसिन है। साथ साथ ये एनाल्जेसिक और एंजियोलाइटिक का भी इसके अंदर गुण है, इसलिए इसका प्रयोग एंजाइटी डिसऑर्डर में, रेस्टलेस लेग में भी इसका इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि पेशेंट के हाथ पैरों में कंपन होता है और जिससे उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उसमें भी इसका इस्तेमाल करते हैं। साथ साथ कई प्रकार के जो फंगल इन्फेक्शन है उसमें भी जो दर्द होता है तो उसमें भी ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है।
साथ साथ इसका इस्तेमाल जो माइग्रेन का सिर दर्द होता है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये वैसे माइग्रेन के दर्द के लिए तो नहीं बना है, लेकिन इसका इस्तेमाल करने से जो माइग्रेन का दर्द है उसमें फ़ायदा होता है। साथ साथ जब कोई व्यक्ति नशा करता है तो वो नशा अगर छोड़ देता है या फिर वो छोड़ने की कोशिश कर रहा है तो उस समय उसके बॉडी में दर्द होता है एक प्रकार का, और अन्य मेडिसिन से वो पेन नहीं जाता है, तब उस समय इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते रहने से वो दर्द जो है धीरे धीरे वो चला जाता है। तो ये जो प्रीगाबालिन मेडिसिन है, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल बॉडी के किसी भी स्थान का जो नसों से संबंधित दर्द है ख़ासतौर से उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। साथ साथ अगर किसी भी प्रकार का जोड़ों से संबंधित हो, मसल डैमेज होने की वजह से हो या नशे डैमेज होने की वजह से हो, बॉडी में दर्द हो रहा है या फिर आपके खोपड़ी में या और किसी स्थान के नशों में किसी भी प्रकार की परेशानी होने की वजह से दर्द हो रहा है तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसका एक कैप्सूल रोज़ाना रात को खाना खाने के बाद पानी से लेना चाहिए। इसको आप चाहे तो दूध से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको रोज़ाना रात में ही लेना सही रहता है, ये एक बार लिया जाता है। अन्य पेन किलर लेने के बाद तुरंत ही फ़ायदा करता है, लेकिन ये धीरे-धीरे फ़ायदा करेगा। और जब इसको आप पाँच सात दिन तक ले लोगे तो उस समय लगेगा कि हाँ, आपका जो दर्द है वो कम हो रहा है। देखिए दोस्तों, ये जो है अन्य मेडिसिन की तरह नहीं है। प्रीगाबालिन जो है ये एक प्रकार का एंटी कन्वल्सेंट मेडिसिन है, साथ साथ एनाल्जेसिक का भी गुण है इसके अंदर और एंजियोलाइटिक भी है। तो ये कई सारे गुण हैं इसके अंदर, तो ये धीरे-धीरे काम करता है और चीज़ को जड़ से ख़त्म करता है। तो ये मेडिसिन बहुत फ़ायदेमंद है। मिर्गी के जो दौरे हैं उसमें जो झटके आने लगते हैं उसको कम करने में बहुत फ़ायदा होता है। साथ-साथ किसी भी स्थान का जो दर्द है उसमें ये फ़ायदा करता है। इसका नियमित इस्तेमाल करने से जो नशें डैमेज हो जाती है, मसल डैमेज हो जाता है, जोड़ ठीक प्रकार से काम नहीं कर पा रहा है, उसकी नशें दबी होने की वजह से या ठीक प्रकार से उसमें ब्लड का सर्कुलेशन ना होने की वजह से जो दर्द होता है उस दर्द में ये फ़ायदा करता है। इसकी अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इससे नींद और सुस्ती रहती है, साथ-साथ इसमें कन्फ्यूजन की स्थिति बनी रहती है, चीज़ों को याद रखने की जो क्षमता है उसमें प्रभाव डालता है ये। साथ साथ उल्टी उबकाई, गैस अपच ये हो सकता है, मुंह ज़्यादा सूखता है इससे, तो इसलिए इसको लेने के बाद में आपको पानी पीना पड़ेगा बार बार और साथ में डॉक्टर आपको कई प्रकार के अन्य मेडिसिन का कॉम्बिनेशन साथ में आपको एंटासिड आदि भी दे सकते हैं, तो इस प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों Maxgalin 75 mg capsule, जो कि सन फार्मा लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है, उसके बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और जरा सा भी हेल्पफुल लगा हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।